Welcome back to our YouTube channel tech guide Wasim. आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप सीआरपीएफ एएसआई स्टेनो और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के ऑनलाइन फॉर्म फिल कैसे करोगे। इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो 4 जनवरी से लेके 25 जनवरी तक फिल होंगे। आपका जो लास्ट डेट है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का वो 25 को है। तो इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप एएसआई स्टेनो और हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के ऑनलाइन फॉर्म फिल कैसे करोगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा सीआरपीएफ। सीआरपीएफ सर्च करने के बाद आपके सामने C R P F dot G O V dot in का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, तो आपको ओपन कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे पहली एक ऑप्शन आ रहा है apply for ASI steno and head constable ministerial का, तो आपको इस पे क्लिक करना। आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, वहां से आप क्लिक करके डायरेक्टली साइट पे आ सकती हो। इसकी जो क्वालिफिकेशन है वो टेन प्लस टू रहने वाली है। अगर आप ट्वेल्थ पास हो, आपकी जो एज है वो अठारह से पच्चीस है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद आपको आ जाना है, यहाँ से आप अपनी जो एडवर्टाइजमेंट है वो डाउनलोड कर सकते हो और साथ में आप अपना यहाँ पे मैनुअल इंस्ट्रक्शन भी देख सकते हो अपने एप्लीकेशन फॉर्म पे। तो उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है रजिस्टर का, तो आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे लोडिंग आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई है, तो उसके बाद आपको यहाँ पे क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा पोस्ट नेम, चाहे आप असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर यानी स्टेनो के लिए अप्लाई कर रहे हो या हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए अप्लाई कर रहे हो, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो तो आप वो यहाँ पे पोस्ट नेम सेलेक्ट कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे कैंडिडेट फुल नेम सेलेक्ट करना है एज पर मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म मोबाइल नंबर, उसके बाद आपके पास कोई अल्टरनेट मोबाइल नंबर है तो आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी डालने के बाद I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ पे रीवेरीफाई पे क्लिक करना है। रीवेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपकी यहाँ पे कुछ डिटेल्स आ जाएगी। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको इन सब पे टिक कर देना है। इन सब पे टिक करने के बाद आपको यहाँ पे रीवेरीफाई पे क्लिक करना है। रीवेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपकी यहाँ पे डिटेल्स, आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाएगी। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड भेज दिया जाएगा और साथ में आपके अगर मोबाइल पे नहीं आता लॉगिन आईडी और पासवर्ड, आपके ईमेल पे लॉगिन आईडी और पासवर्ड आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको यहाँ पे गो टू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। गो टू एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाएगा लोडिंग, प्लीज वेट। आपको कुछ टाइम यहाँ पे वेट करना है। वेट करने के बाद उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी होगा अपना जेंडर। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है सिटीजन्स ऑफ इंडिया। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कैटेगरी सिलेक्ट कर देनी है, चाहे आप open, EWS, other backward class, जो भी आपकी क्वालिटी ये बैक ये होगी कैटेगरी। उसके बाद आपको यहाँ पे फादर नेम फिल करना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपना मदर नेम फिल करना है। उसके बाद आपको सिलेक्ट कर देना है marital status. Marital status select करने के बाद आपको यहाँ पे प्रेफर्ड टेस्ट स्टेट सेलेक्ट कर देना, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो, जो भी यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है तो आपको अपनी स्टेट यहाँ से सिलेक्ट कर देनी है। उसके बाद आपको प्रेफर्ड टेस्ट सिटी सेलेक्ट कर देनी है कि आप किस सिटी में एग्जाम देना चाहते हो, जो भी आपको नज़दीक पड़ रहा है आप वही सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट सेकंड सेलेक्ट कर देना, ताकि अगर वहाँ पे फर्स्ट स्टेट में आपका सेंटर अवेलेबल नहीं होगा किसी रीज़न के कारण, तो आपको यहाँ पे दूसरा जो स्टेट है वो सिलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको दूसरे स्टेट का यहाँ पे अपना टेस्ट सिटी जो है वो सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे थर्ड टेस्ट स्टेट सेलेक्ट कर देना है। ये सिलेक्ट करने के बाद आपको बता रहा है are you an ex serviceman, तो आपको यहाँ पे अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आपको यस कर देना, अगर नहीं हो तो आपको नो कर देना। उसके बाद आपको बता रहा है कि आप कहीं गवर्नमेंट सर्वेंट्स हो तो आपको यस कर देना, अगर नहीं हो तो आपको यहाँ पे दोनों ऑप्शंस पे नो कर देना। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको दिखाएगा डाटा सेव it successfully. उसके बाद आपको यहाँ पे अपना परमानेंट एड्रेस डालना होगा, address line one, address line two. उसके बाद आपको यहाँ से अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट कर देना है। इंडिया सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर देना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से अपना जो डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट कर देना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको अपना पोस्टल कोड यानी पिन कोड सेलेक्ट करना होगा। पिन कोड डालने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको बता रहा है इस परमानेंट एड्रेस आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो आपको यहाँ पे यस कर देना है। यस करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अपनी कंट्री सेलेक्ट, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालनी है। पहले आपको यहाँ पे अपना जो क्वालिफिकेशन नेम ऑफ बोर्ड डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग डाल देना है कि आपने कब पास किया है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंस्टीट्यूट नेम सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से अपना जो आपने परसेंटेज ली है, सीजीपीए परसेंटेज या ग्रेड वाइज, तो उसके बाद आपको यहाँ पे अपने मार्क्स ऑब्टेन डालने हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स डालने। उसके बाद आपको यहाँ पे टेंथ डिटेल डालने के बाद आपको यहाँ पे टेन प्लस टू यानी ट्वेल्थ की डिटेल्स डालनी होगी। यहाँ पे आपको नेम ऑफ बोर्ड सेलेक्ट कर देना है, डालना है जो भी जिस भी बोर्ड से आपने पास किया, चाहे आपने सीबीएसई स्टेट बोर्ड। उसके बाद आपको यहाँ से ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट कर देना अपने ट्वेल्थ का। उसके बाद आपको यहाँ पे इंस्टीट्यूट नेम सेलेक्ट कर देना, आपने किस इंस्टीट्यूट से पास किया।
उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना कि आपका जो रिजल्ट है वो सीजीपीए में है, परसेंटेज में है या ग्रेड ऑफ मार्क्स में है। उसके बाद आपको यहाँ पे मार्क्स ऑब्टेनेड डालना है। मार्क्स ऑब्टेनेड डालने के बाद आपको यहाँ पे अपने मैक्सिमम मार्क्स डाल देने हैं। उसके बाद आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स आ जाएगी। क्वालिफिकेशंस डिटेल आने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ से आपको पहले अपने जो स्कैनेड फोटोग्राफ है यानी फोटो आपका जो है वो अपलोड करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना स्कैनेड सिग्नेचर अपलोड करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना tenth class marksheet scanned upload करना है। उसके बाद आपको ट्वेल्थ स्कैनेड मार्कशीट अपलोड करनी होगी। तो बात की जाए इसकी साइज़ की, जो आपका फोटोग्राफ रहेगा वो आपका जेपीजी फॉर्मेट में रहेगा। इसका जो साइज़ है वो कम से कम 50 के बी और मैक्सिमम यानी ज़्यादा से ज़्यादा 80 के बी रहेगा किसका, फोटोग्राफ का साइज। उसके बाद आपको यहाँ पे सिग्नेचर का साइज़ बताए तो यहाँ से आप अपनी जेपीईजी यानी जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हो। आपका मिनिमम साइज़ जो है वो सिग्नेचर का वो 50 के बी रहेगा और मैक्सिमम साइज़ जो है वो 80 के बी रहेगा। उसके बाद यहाँ से आपको अपना जो scanned tenth class marksheet upload करना है वो आप यहाँ से अपने मार्कशीट जो है वो पीडीएफ, जेपीजी यानी जेपीईजी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हो। इसका जो मिनिमम साइज रहेगा वो 100 के बी रहेगा और मैक्सिमम साइज जो रहने वाला है वो 300 के बी रहने वाला है। तो उसके बाद ट्वेल्थ मार्कशीट की बात जाए बात की जाए तो इसका भी साइज जो है वो 100 के बी मिनिमम रहेगा और मैक्सिमम यानी ज़्यादा से ज़्यादा 300 के बी तक आप अपना मार्कशीट जो है वो स्कैनेड अपलोड कर सकते हो। यानी आप इसका जो फॉर्मेट है वो पीडीएफ, जेपीजी यानी जेपीजी जिस भी फॉर्मेट में आप अपलोड करना चाहते हो यहाँ से आप अपलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक here to upload पे, पे क्लिक करना होगा। क्लिक here to upload पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको drop files here browse to upload पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको रिडायरेक्ट कर देगा ये आपके ब्राउजर, आपके ब्राउज पे, वहाँ से आप अपना जो फाइल है वो सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना फोटोग्राफ व्यू करना है। उसके बाद आपको यहाँ से एक एक करके सारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो व्यू करने हैं। व्यू करने के बाद आपको नीचे आ नीचे आने के बाद यहाँ से आपको अपना पेमेंट मोड सेलेक्ट कर देना है। ऑनलाइन पेमेंट मोड सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको सेलेक्ट कर देना आई प्रीव्यू। सारे सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ से आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद आपकी यहाँ पे सारी डिटेल्स आ जाएगी। डिटेल्स आने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको ओके कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद यहाँ से आपको I agree पे क्लिक करना होगा। I agree पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से जो पेमेंट मोड पे रिडायरेक्ट हो जाओगे तो आपको यहाँ पे अपनी जो पेमेंट है वो हंड्रेड रुपीज़ कर देना है। पेमेंट करने के बाद आपका फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसे लगी वीडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.